दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं दुनिया के सबसे शातिर चोर dbcooper की कहानी के बारे में। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं इस शातिर चोर की कहानी। आज की कहानी america के dbcooper नाम के ऐसे चोर की है जो पूरी दुनिया के लिए आज तक रहस्य ही बना हुआ है। fbi और बहुत सी जांच एजेंसियां इस चोर को पकड़ने के लिए 50 साल से ज्यादा का समय खर्च कर चुकी है, लेकिन उन्हें अभी तक कोई सफलता नहीं मिली है। ये घटना 24 नवंबर 1971 की है, जब डान कूपर नाम का एक व्यक्ति काला सूट पहनकर और काला बैग लेकर एक जेंटलमैन की तरह america के पोर्टलैंड एयरपोर्ट पर पहुंचता है और टिकट काउंटर से बोइंग 727 प्लेन में अपने लिए 20 डॉलर में पोर्टलैंड से सिएटल की एक तरफा टिकट बुक कराता है। उस समय america के एयरपोर्ट्स में ज्यादा सुरक्षा के इंतजाम नहीं थे, इसीलिए डान कूपर अपने बैग को आसानी से प्लेन के अंदर ले जाने में सफल हो गए और अपनी सीट अठारह सी पर बैठ जाते हैं। दोपहर के दो बज के पचास मिनट प्रशांत मानक समय में प्लेन पोर्टलैंड से उड़ती है और उड़ने के कुछ देर बाद कूपर अपने लिए बर्बन ड्रिंक और सोडा ऑर्डर करते हैं। उनकी फ्लाइट का सफर सिर्फ 30 मिनट का ही था, इसीलिए ज्यादा समय बर्बाद न करते हुए वे अपने प्लान में लग जाते हैं। डान कूपर अपने नजदीक खड़ी फ्लोरेंस शाफनर नाम की फ्लाइट अटेंडेंट को पास बुलाकर उसे एक पर्ची देते हैं। पहले फ्लाइट अटेंडेंट को लगता है कि कूपर उसके साथ फ्लर्ट कर रहा है, इसलिए वो उसे अपने पर्स में डालती है, लेकिन फिर कूपर उसकी तरफ झुककर धीरे से उसे वो पर्ची पढ़ने के लिए कहता है। उस पर्ची में लिखा था कि उसके पास बैग में बम है और अटेंडेंट को उसके पास बैठने को कहा गया था। इसके बाद अटेंडेंट घबराकर उसके पास बैठ जाती है और कूपर को बम दिखाने को कहती है, तो कूपर अपना बैग थोड़ा सा खोलकर उसे बम दिखाता है और अपनी मांग उसके सामने रखता है और कहता है कि उसे दो लाख डॉलर और चार parachute चाहिए, नहीं तो वो प्लेन को बम से उड़ा देगा और अगर उसकी मांगे मान ली जाती है तो वो सभी यात्रियों को सुरक्षित जाने देगा। शाफनर डैन कूपर की मांगों को लेकर कॉकपिट में बैठे पायलट के पास पहुंचती है और पायलट कूपर की सभी मांगों को सिएटल के एयर ट्रैफिक कंट्रोल तक पहुंचाता है। ये खबर fbi और police तक पहुंच जाती है और उन सभी को पता लग चुका था कि प्लेन हाईजैक हो चुका है। एयर होस्टेस जब वापस प्लेन में जाती है तो देखती है कि डान कूपर काला चश्मा लगाकर बिल्कुल आराम से बैठा है, जैसे कुछ हुआ ही न हो, और अपना ड्रिंक पी रहा था और वो बिल्कुल भी डरा हुआ नहीं था। इसी वजह से प्लेन में मौजूद यात्रियों को भनक तक नहीं थी कि प्लेन हाईजैक हुआ है। उधर यात्रियों की जान बचाने के लिए fbi द्वारा डान कूपर की सब मांगों को मान लिया जाता है और वे चालाकी दिखाते हुए पूरे दो लाख डॉलर को बीस डॉलर के नोटों से भरते हैं ताकि बैग ज्यादा भारी हो सके और सभी नोटों के सीरियल नंबर भी तय किए जाए हैं ताकि बाद में कूपर को पकड़ने में आसानी हो सके। पाँच बज के उनतालीस मिनट प्रशांत मानक समय में प्लेन सिएटल के एयरपोर्ट पर लैंड करता है और कूपर की मांग के parachute और पैसे मिलने के बाद वो अपने वादे के मुताबिक सभी छत्तीस यात्रियों को प्लेन से सुरक्षित उतरने देता है। वो प्लेन में दो पायलट, एक फ्लाइट इंजीनियर और एक फ्लाइट अटेंडेंट को रहने के लिए कहता है और प्लेन मेक्सिको के लिए उड़ान भरती है और fbi चालाकी से दो अमेरिकी जासूसी जहाजों को प्लेन के पीछे लगा देती है। उड़ान के दौरान पायलट बताता है कि प्लेन में मेक्सिको पहुंचने जितना ईंधन नहीं है, तो कूपर उसे प्लेन को रीनो, नेवाडा की तरफ ले जाने को कहता है और प्लेन को दस हजार फुट की ऊंचाई में 100 नोट एक सौ पचासी किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से, से कम उड़ाने को कहता है। कूपर हवाई सीढ़ी एयर स्टेयर कैसे खुलता है इसके बारे में फ्लाइट अटेंडेंट से पूछता है और फिर उसे भी कॉकपिट पर बाकी लोगों के साथ रहने और दरवाजा अंदर से बंद करने को कहता है। आठ बजे के करीब एयर खुलने के कारण कॉकपिट में वार्निंग लाइट जलने लगती है और डान कूपर पैसे और parachute लेकर जहाज से कूदता है और हमेशा के लिए गायब हो जाता है। सवा दस मिनट में खुले एयर के साथ बोइंग सात दो सात प्लेन रीनो एयरपोर्ट पर लैंड करती है और प्लेन को police और fbi एजेंट्स द्वारा चारों तरफ से घेर लिया जाता है, लेकिन कुछ ही देर में उन्हें पता चल जाता है कि डान कूपर भाग चुका है। इसके बाद प्लेन की छानबीन की जाती है जिसमें से कूपर के टाई का क्लिप और उसके मंगवाए गए चार में से दो parachute मिलते हैं। कूपर बाकी के सभी सबूत को अपने साथ ले जाता है जिसमें उसके द्वारा फ्लाइट अटेंडेंट को दिया गया लेटर भी शामिल था। कूपर को पकड़ने के लिए fbi द्वारा एनओआरजेए के नाम से खोज शुरू की जाती है।
आंखों देखे गए लोगों द्वारा कूपर का स्केच तैयार किया जाता है। लैंड किए गए इलाके के बहुत से किलोमीटर तक जंगलों और नदियों में कई महीनों तक खोज चलती है। बहुत से घरों की छानबीन भी की जाती है, लेकिन कूपर और उसके parachute का कोई पता नहीं चलता। कुछ ही दिनों में डॉन कूपर पूरी मीडिया में छा जाता है, लेकिन एक न्यूज़पेपर ने गलती से डॉन कूपर का नाम dbcooper लिख दिया था और लोगों को ये नाम ज्यादा पसंद आने लगा। इस तरह से एक न्यूज़पेपर की गलती के कारण डॉन कूपर का नाम dbcooper रखा गया और वो हर जगह इसी नाम से प्रसिद्ध हो गया था। इसके बाद कूपर के भागने के तरीके से fbi को लगता है कि कूपर ने किसी पैराग्लाइडिंग स्कूल से ट्रेनिंग ली होगी, इसलिए सभी ट्रेनिंग स्कूलों में पूछताछ की जाती है और बहुत से पैराट्रूपर्स के रिकॉर्ड चेक किए जाते हैं, लेकिन वे फिर से सफल नहीं हो पाते। बहुत सी छानबीन के बाद भी जब कूपर का कुछ पता नहीं चला तो लोग मानने लगे कि लैंडिंग के दौरान कूपर की मौत हो गई होगी, पर उसकी मौत का भी कोई प्रमाण नहीं मिल सका क्योंकि न कूपर की लाश कभी मिली, न पैसों का बैग और न ही parachute कभी मिल पाया। लेकिन घटना के आठ साल बाद 10 फरवरी 1980 को आठ साल के ब्रायन इंग्रम नाम के बच्चे को कोलंबिया नदी के किनारे अपने परिवार के साथ लकड़ी इकट्ठा करते हुए रेत के नीचे दबे हुए 20 डॉलर के नोटों के तीन बंडल मिलते हैं। बहुत सालों से रेत के नीचे दबे होने के कारण नोट खराब हो गए थे, पर बीच के कुछ नोट अभी भी सुरक्षित थे और अधिकारी इन नोटों के सीरियल नंबर देखकर पहचान जाते हैं कि ये वही नोट है जो उस रात कूपर को दिए गए थे। इस घटना के बाद कूपर के केस ने फिर से तेजी पकड़ी। ये नोट यहाँ कैसे पहुंचे इस पर बहुत विवाद हुआ। किसी का कहना था कि ये कूपर ने फिरौती में मांगे नोटों का कभी इस्तेमाल नहीं किया और उन्हें यहाँ छुपा कर रख दिया था, और किसी का कहना था पैराग्लाइडिंग के समय नोट के कुछ बंडल कूपर के बैग से गिरकर यहाँ आ गए। ऐसी ही बहुत सी कहानियां बनाई गई, पर इस घटना से कूपर का कुछ भी पता नहीं चल पाया। लेकिन dbcooper की हाईजैकिंग के बाद उनसे जुड़ा ये पहला सबूत मिला था। dbcooper के इस केस के बारे में साल साल बहुत सी छानबीन होती रही, लेकिन कोई भी पुख्ता सबूत कभी भी नहीं मिल पाया और आखिरकार हाईजैकिंग के 45 सालों बाद 2016 में इस केस को fbi द्वारा बंद कर दिया गया। dbcooper कौन था और कहाँ चला गया ये तो कभी भी पता नहीं चल पाया, लेकिन वो दुनिया के इतिहास के सबसे शातिर चोरों में से एक बन गया और एक चोर होते हुए भी वो america में एक मशहूर हस्ती बन गया था जिसकी चालाकी से सभी हैरान थे। तो दोस्तों, आपको कैसा लगा इस चोर के बारे में जानकर हमें कमेंट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा और ऐसी ही कमाल की वीडियो के लिए हमारे चैनल eshan Facts को सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.